मैं आपको बताने वाली हूँ कि कौन-कौन से टॉपिक्स हैं जो कि आज हम कवर करने वाले हैं। सबसे पहले है गवर्नमेंट्स ott oversight, फिर आता है hidden plight of diverted payments. तो डाइवर्टेड पेमेंट से रिलेटेड क्या इशू है and that specifically related to Aadhaar payment bridge system, इससे रिलेटेड कुछ इश्यूज जो हैं वो सामने उभर करके आई हैं। एंड यहीं पे आप ये इमेज देख करके समझ सकते हो कि ये स्पेसिफिकली किस चीज़ से रिलेटेड है, M G NREGS. So we will see क्या इशू है and all. Then we will see the next topic which is related to donkey route, donkey route basically. आप सभी ने डंकी मूवी तो देखी होगी। डंकी मूवी की वजह से जो है ये बहुत ही एक मेजर इशू जो है वो हाईलाइट हुई है एंड ये इशू से ही रिलेटेड हम जो है ये आर्टिकल रेफर करेंगे। This is going to be related to the travel history over here. Okay, तो चलिए let's get started without much ado, without much delay. तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि गवर्नमेंट ott oversight में क्या कह रहा है, the new broadcasting. अभी देखिए जो नया ब्रॉडकास्टिंग सर्विसेज रेगुलेशन बिल 2023 है, यहाँ पर इन्होंने ott platforms के ऊपर जो एक अपनी पकड़ है वो और भी ज़्यादा उन्होंने मजबूत कर दी है। एंड डिजिटल कंटेंट को लेकर के भी उन्होंने बहुत सारी चीज़ें जो है ना, अ, एक रस्सी, अ, को और क्या कहते हैं लगाम लगाने की इन्होंने कोशिश करी है। इसका मेन एम क्या है? इसका मेन एम है cable television networks regulation act जो है इसको रिप्लेस करना and proposing mandatory registration, content evaluation committees for self regulation and three tier regulatory system. तो ये इसके मेन एम है, ठीक है। तो ये हमारा इंपॉर्टेंट हो गया स्पेसिफिकली किस चीज़ के लिए, प्रीलिम्स के लिए जो है ये यहाँ पर इंपॉर्टेंट हो गया। हालांकि बिल बेस्ड क्वेश्चंस जो हैं वो प्रीलिम्स में नहीं आते हैं, but still you never know UPSC का जो है उन्होंने अगर अपनी मूड चेंज कर ली तो ये <laughs> what you, what you will be doing. खैर, the government claims, government claim करती है कि modernise, uh, that it is basically trying to modernise the regulations. जो रेगुलेशंस है ना उसको मॉडर्नाइज करने की यहाँ पर ये लोग जो है वो एक तरीके से कोशिश कर रहे हैं कि भाई हम जो चीज़ें मॉडर्नाइज कर रहे हैं, ओके, स्पेसिफिकली ये चीज़ें यहाँ पर बोली जा रही हैं। And apart from that this is also being seen कि जो डिजिटल मीडिया है, डिजिटल कंटेंट है, इन सभी को स्क्रूटिनाइज करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे कंटेंट है जो बहुत ही ज़्यादा ऑब्सीन एंड वल्गर रहते हैं, which is and as of now all of us are aware of this thing कि भाई रोटी कपड़ा मकान एंड प्लस इंटरनेट जो है वो भी एक बेसिक नीड हो गया है हर किसी का। तो इसी से ही आप समझ सकते हो कि बहुत ज़्यादा, अ, मतलब एक तरीके से रीच है बच्चे बच्चे हो, छोटे बड़े कोई भी हो, हर किसी को इस तरीके की जो कंटेंट्स होते हैं उससे रीच, मतलब they have a reach related to these kind of content which is completely wrong. Because देखो आप क्या चीज़ कंज्यूम करते हो उस चीज़ के ऊपर आपका माइंड जो है उसी हिसाब से काम करता है, आपका ब्रेन उसी हिसाब से काम करता है। ए, अब यहाँ पे कंज्यूम करने का मतलब क्या हो रहा है मेरा, यहाँ पे कंज्यूम कहने से मतलब ये है कि सिर्फ आप खाना ही नहीं बल्कि आँखें आपकी क्या कंज्यूम करती हैं वो भी आपके ब्रेन पे बहुत ज़्यादा बड़ा जो है वो इम्पैक्ट डालता है, राइट। तो ये सारी चीज़ों को भी एक तरीके से मोल्ड करना, स्क्रूटिनाइज करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब ये कह रहे हैं कि यहाँ पे बिल क्या कहता है, तो बिल कहता है that no person और broadcasting company can provide services or run a network without formal registration or intimation to the government, with the exception of a few authorized bodies like Prasar Bharati और पार्लियामेंट चैनल्स. ठीक है, क्या कह रहा है कि कोई भी ऐसा, कोई भी पर्सन या ब्रॉडकास्टिंग कंपनी जिन, अ, अ, जो कि प्रोवाइड कर सकती हैं सर्विसेज या फिर जो रन करती हैं नेटवर्क बिना किसी फॉर्मल रजिस्ट्रेशन के या फिर इंटीमेट, विदाउट इंटीमेटिंग, मतलब without intimation to the government, बिना किसी गव-, मतलब गवर्नमेंट को किसी तरीके को इंटीमेशन दे बिना वो इस तरीके का काम कर रहे हैं, तो this, this is the bill which is going to be applied on them. यहाँ पर इस तरीके की चीज़ें से कौन एक्सेप्शन है किसके पास, तो that is the Prasar Bharati and parliament channels, right. तो ये जो चैनल्स हैं इनको एक तरीके से एक्सेप्शन मिला हुआ है because they are the one who are being run by the government only. Okay, अब, अ, ये जो cable television networks regulation act 1995 का है, इसको रिप्लेस करने की यहाँ पर बात हो रही है। तो ये अब नाम से पता चल रहा है कि cable television networks, cable television networks जो थे उसको रेगुलेट करता था, ठीक है। तो जो भी केबल और सैटेलाइट ब्रॉडकास्टिंग नेटवर्क ऑपरेटर्स थे, they were suppose to register to operate, उनको रजिस्टर करने की ज़रूरत पड़ती थी ऑपरेट करने के लिए। वहीं पे ही जो ब्रॉडकास्ट, ब्रॉडकास्टर्स थे, they should get approval from the registering authority, कि अगर किसी भी तरीके का कोई भी प्रोग्राम उनको, किसी भी तरीके का कोई भी प्रोग्राम उनको ट्रांसमिट करना है तो उसको they were suppose to take the authority, जो भी औ-, म-, मतलब जो भी अथॉरिटी है उनसे रजिस्ट्रेशन का अप्रूवल लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता था, right. Now they are required to maintain subscriber data also, उनको सब्सक्राइबर की डेटा जो, डेटा जो होती थी वो सारी चीज़ें भी उनको मेंटेन करनी पड़ती थी। Similar provisions apply to the terrestrial and broadcasting networks also. जो ये तरीके जो cable television networks regulation act है वही सेम चीज़ जो है वो यहाँ पे terrestrial and radio broadcasting networks जो होती थी उनके ऊपर भी अप्लाई होती थी।
ठीक है, बट यहाँ पे ओवरऑल जो बात आ रही है कि ये सारी की सारी चीज़ें डिफरेंट तरीके के जो कंटेंट होते थे उन सभी को रेगुलेट करती थी। बट हमारा जो ओ टी टी प्लेटफॉर्म है, ठीक है, जैसे कि अब यहाँ पे internet protocol television, I P T V, O T T broadcasting services, मतलब मतलब ये जो इस तरीके के सारे सर्विसेज थे ना, इनमें किसी तरीके के कोई भी लगाम नहीं था, कोई रजिस्ट्रेशन का कोई इस तरीके का सीन नहीं था, ठीक है। तो यहाँ पर what they are doing कि जो ड्राफ्ट है उन्होंने अपनी परव्यू, अपना जो दायरा है उसको बढ़ाया है, राइट। जहाँ पर कि जो इंटरनेट है उसको भी ये लोग ब्रॉडकास्ट सर्विसेज एंड प्रोग्राम्स जो है उसके अंदर लेकर के आ रहे हैं। तो इससे क्या होगा कि यहाँ पे जो ओ टी टी प्लेटफॉर्म्स हैं उनकी भी जो कंटेंट होंगे उनको भी रिव्यू करने की अब यहाँ पर बात आएगी, right. So under the act, OTT broadcasting services will, however, not include a social media intermediary or a user of such intermediary as defined under the Information Technology Act of 2000. तो अब यहाँ पे ये जो पूरा एक्ट है, इस एक्ट के तहत ये कह दिया गया कि कोई भी जो सोशल मीडिया इंटरमीडियरी है, जैसे कि अब यहाँ पे व्हाट्सएप है, अ, अ, मतलब फेसबुक है, इंस्टाग्राम है, ये तरीके की जो भी मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं जो कि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट 2000 के अंतर्गत हैं, जिनको डिफाइन किया गया है उसमें, तो they are not the one who are going to be under this thing, right. अब यहाँ पे आ जा रहा है कंटेंट क्वालिटी एंड एक्सेसिबिलिटी को लेकर के। तो कोई भी ऐसा प्रोग्राम या फिर एडवर्टीजमेंट जो कि ब्रॉडकास्ट होता है टीवी, रेडियो या फिर किसी और ब्रॉडकास्टिंग सर्विसेज के थ्रू, तो उनको programme code and advertisement code जो है इसको बेसिकली अडहेयर करना होता है, मतलब इस चीज़ के अकॉर्डिंग उनको काम करना होता है। हालाँकि ये जो programme code and advertisement code है वो अभी तक इसको डिफाइन नहीं किया गया है, right. Now these, uh, these codes will also apply to individuals. ये जो कोड्स है ना वो इंडिविजुअल्स को भी अप्लाई करते हैं एंड ऑर्गेनाइजेशंस को भी अप्लाई करते हैं जो कि broadcast, broadcasting news and current affairs programmes online और थ्रू ई न्यूज़ पेपर्स, इन सभी के थ्रू जो है वो कंटेंट को एक तरीके से, आ, आ, क्या कर रहे हैं, डिसेमिनेट कर रहे हैं इन्फॉर्मेशन को, न्यूज़ पोर्टल्स हो गए, वेबसाइट्स हो गए, या फिर कोई भी इस तरीके की सिमिलर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हो गई जो भी ऑपरेट करती हैं, तो that operate as a systematic business और professional entity. So these are the ones who are considered as the professional entity और सिस्टमैटिक बिजनेस। अब जो डिजिटल कॉपीज होती हैं न्यूज़पेपर्स की and publishers of the commercial newspapers will be exempted from this thing. मतलब जो डिजिटल कॉपीज हो रही हैं इन सभी चीज़ों की, तो उनको इन चीज़ों से जो है एग्जेम्प्ट करके रखा हुआ है।
ओके, अब यहाँ पे मतलब ये जो पूरा आर्टिकल है ना, ये पूरा आर्टिकल बहुत ही माइन्यूटली सारे इन्फॉर्मेशन को अपने अंदर रख करके बता रहा है। मतलब lot of information you are basically getting from this article, right. अब यहाँ पे देखिए जो bill provides, the bill provides accessibility guidelines, ये जो बिल है एक्सेसिबिलिटी, एक्सेसिबिलिटी गाइडलाइंस जो है वो उसको डील करेगा in order to pro, in order to address the needs of persons with disabilities, calling for broadcasting network operators and broadcasters to make their platform, equipment and programs more accessible, जिससे कि हर कोई जो है उस चीज़ को, अ, उ-, उ-, वो जो भी इंफॉर्मेशन उन सारी चीज़ों को देख सके, कंज्यूम कर सके। या जो सजेस्टेड मेजर्स हैं जैसे कि ब्लाइंड लोगों के लिए साइन लैंग्वेज ट्रांसलेशंस हो, सबटाइटल्स ऐड करने की बात है डिफरेंट फॉन्ट्स में, साइजेस में, कलर्स में, एंड ये सभी चीज़ें जो हैं वो एक तरीके से क्या करेंगे तो जो भी डिसेबल्ड लोग हैं, स्पेशल पीपल हैं, तो उन लोगों के लिए आ, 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 मतलब उन लोगों के लिए जो भी कंटेंट होगा वो काफ़ी हद तक एक्सेसिबल होगा। अब आती है बात सेल्फ रेगुलेशन की। तो जो भी ब्रॉडकास्टर हैं या फिर जो ब्रॉडकास्टिंग नेटवर्क ऑपरेटर हैं उनको कहा गया है कि आप सभी लोग कंटेंट इवैल्यूएशन कमेटी सीईसी, ठीक है, कंटेंट इवैल्यूएशन कमेटी, अ, को एस्टैब्लिश करें जिसमें कि मेंबर्स होंगे सोशल ग्रुप्स के, जैसे डिफरेंट डिफरेंट सोशल ग्रुप्स के, जैसे women, child welfare, schedule caste, schedule tribes, minorities, इन सभी से रिलेटेड जो है कॉन-, अ, ये कंटेंट इवैल्यूएशन कमेटी में लोग होंगे। नाउ जो ब्रॉडकास्टर्स हैं they will be allowed to air only those programs certified by the CEC. CEC के थ्रू जो भी प्रोग्राम्स को सर्टिफाई किया जाएगा उन्हीं को ही वो यहाँ पर लेकर ले, मतलब, अ, उन्हीं चीज़ों को ये लोग ब्रॉडकास्ट करेंगे, ठीक है, except for specific shows exempted by the government. कुछ ऐसे शोज जो कि गवर्नमेंट एग्जेम्प्ट कर देगा, चलो भाई ठीक है इसको रिव्यू करने की ज़रूरत नहीं है, तो that's a different thing, but apart from that बाकी सारी चीज़ों को इनको जो है गो थ्रू करना पड़ेगा, राइट। तो ये खु-, एक तरीके से खुद से ही रेगुलेशन करेंगे, राइट, कि कल को अगर किसी तरीके कोई गड़बड़ होती है तो definitely they will be the one, यानी कि सीईसी कंटेंट इवैल्यूएशन कमेटी ही होगी जिसके ऊपर है जो उंगली उठाई जाएगी, भाई you are the one who was suppose to keep an eye on this thing, भाई ये गड़बड़ जो है वो कैसे हो गई, तो इन्हीं, इन्हीं के ऊपर जो है ये गाज गिरेगी। खैर, the three tier broad regulatory structure prescribed in the draft has the following components. अब ये जो थ्री टीयर रेगुलेटरी स्ट्रक्चर है उसको ड्राफ्ट में कौन-कौन सी चीज़ें जो हैं वो रखी हुई हैं। पहला तो आप देख ले सकते हैं सेल्फ रेगुलेशन ऑपरेटर्स, दूसरा है self regulatory organisations, right, and तीसरा है ब्रॉडकास्ट एडवाइजरी काउंसिल। ओके, तो सेल्फ रेगुलेशन बाय ऑपरेटर्स जो हैं, this the broadcasters and broadcasting network operators basically they will be the one who will be establishing and maintaining mechanisms for filing and redressal of complaints, मतलब for filing, sorry, for filing and redressal of complaints. तो वहाँ पे, अ, जो भी कंप्लेंट्स हैं उसको, अ, फाइलिंग करने के लिए एंड अपार्ट फ्रॉम that, अ, उसको एड्रेस करने के लिए they will be the one who will be responsible for that. और एक ग्रीवांस रिड्रेसल ऑफिसर जो है उसको भी अपॉइंट करने के लिए कहा गया है कि अगर किसी तरह कोई कंप्लेन आती है कंटेंट से related, contravention of the programme and advertisement code से रिलेटेड, तो वो ग्रीवांस रिड्रेसल ऑफिसर का ये काम होगा कि उस चीज़ से वो डील करे। नाउ सेल्फ रेगुलेटरी ऑर्गेनाइजेशंस की बात करें तो ये एक, एक बॉडी प्रपोज करी गई है ऑफ, ये this is the one who is going to be of the broadcasters, broadcasting network operators और their associations which will guide their members to ensure compliance, compliance with the broadcasting rules and deal with grievances related to content, uh, violations not resolved within a specific time frame. क्योंकि भाई ये स्पेसिफिक टाइम फ्रेम में इसको रिजॉल्व हो जाना चाहिए, अगर नहीं होता है तो they are the one who are suppose to deal with this thing, ठीक है, राइट। एंड अगर ब्रॉडकास्टर को लगता, if the broadcaster is found guilty of any wrong doing, right, तो जो सेल्फ रेगुलेटरी ऑर्गेनाइजेशन होगी जो कि which, to which it belongs has the authority to expel, उसके पास ये जो रेगुलेट, सेल्फ रेगुलेटरी ऑर्गेनाइजेशन है उसके पास ये अथॉरिटी रहेगी कि वो एक्सपेल कर सके, सस्पेंड कर सके या फिर जो पेनाल्टीज है उनको इम्पोज कर सके, ठीक है। वो किस तरीके से कर सकती है, एडवाइजरीज के थ्रू, सेंसर्स के थ्रू, वार्निंग्स के थ्रू, मॉनेटरी फाइन्स जो है वो भी डाल सकते हैं। एंड मॉनेटरी फाइन्स भी 5 लाख रुपए से जो है वो ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, ठीक है। फिर अब यहाँ पर आता है, ठीक है, राइट, अब यहाँ पर जो चीज़ आती है that is the next thing, broadcast advisory council से रिलेटेड। तो अब यहाँ पे the centre will be the one who will be establishing an advisory council, जहाँ पर कि इंडिपेंडेंट एक्सपर्ट्स होंगे, गवर्नमेंट रिप्रेजेंटेटिव्स होंगे, ठीक है, and they will be the one who will be overseeing the implementation of the regulations. Regulations की इम्प्लीमेंटेशन को लेकर के they will be the one who will be keeping an watch on that. And apart from that content violation complaints जो होंगी they will be the one will, who will be hearing that and accordingly make recommendations to that of the government also.
ओके, फिर आता है provision for inspection seizure of equipment. Okay, अब ये जो ब्रॉडकास्टिंग सर्विसेज रेगुलेशन बिल है ये इंस्पेक्शंस मतलब गवर्नमेंट के द्वारा जो इंस्पेक्शंस होगी उनको अलाउ करता है कि गवर्नमेंट जो है वो इंस्पेक्शंस के लिए भेज सकती है। ओके, बिना किसी प्रायर नोटिस के, पॉइंट टू बी नोटेड, बिना किसी तरीके की प्रायर नोटिस के ऑपरेटर्स जो हैं they will be the one who must facilitate monitoring at their own cost and can face equipment seizure if violations are suspected. अगर वायलेशंस जो हैं वो सस्पेक्ट किया जाता है तो they will be the one who, जहाँ पर कि ये जो उनके इक्विपमेंट्स हैं वो, वो सीज करे जा सकते हैं and companies are liable unless they prove a lack of knowledge और due diligence as well. What are the penalties for non compliance? Non compliance अगर वो जो भी बात बोला गया भाई ये काम करना है आपको, ये काम करना है आपको, अगर आप नहीं करते हैं तो ठीक है, तो क्या होगा? This bill basically includes provisions for penalties also, जैसे कि जो भी ऑब्जेक्शनल शोज हैं उसको रिमूव करो, ऑर्डर्स, अपॉलोजीज और, और ऑफ एयर पीरियड्स और even cancellation of registration as well. तो ये एक्सट्रीम लेवल तक भी चीज़ें जा सकती हैं अगर जो भी पॉइंट, पॉइंट बोला गया है अगर आप उन सारी चीज़ों को जो है वो नहीं मानते हो। अब जो सेंटर है they may even prohibit the transmission of programme, जो प्रोग्राम का ट्रांसमिशन है उसको बंद करा सकता है, या फिर जो, अ, ब्रॉडकास्टर्स हैं उनके ऑपरेशन को बंद करा सकता है, ब्रॉडकास्टिंग नेटवर्क जो है, इन सारी चीज़ों को भी। एंड स्पेसिफिकली अगर कोई नेशनल सिक्योरिटी रीजंस को लेकर के या फिर पब्लिक इंटरेस्ट को लेकर के किसी तरह कोई इशू होती है तो दे, दे, दे उनकी जो दुकान है उसको बंद करवा देंगे। तो बहुत ही एक तरीके से आप देख सकते हो कि बहुत ही स्ट्रिक्ट यहाँ पे रेगुलेशन जो है वो देखने को मिल रहे हैं। If the program or channel is likely to promote disharmony or feelings of enmity, hatred or ill will between different religious, अगर कोई ऐसा प्रोग्राम या फिर चैनल है जो कि एक तरीके से प्रमोट कर रहा है डिसहार्मनी या फिर फीलिंग्स ऑफ एनमिटी, हेट्रेड या फिर जो रिलीजन्स के बीच में, डिफरेंट रिलीजन्स के बीच में इल विल, मतलब गलत तरीके से चीज़ें जो हैं वो प्रमोट करने की कोशिश कर रहा है, racial differences, linguistic differences, regional groups और कास्ट और कम्युनिटीज़, या फिर जो पब्लिक ट्रैंक्विलिटी है on the ground of religion, race, language, caste, community, इन सभी को लेकर के किसी भी तरीके का कोई भी गड़बड़ करने की कोशिश कर रहा है, then the person, then that broadcasters, uh, the broadcasting network, the broadcasters, the program, transmission, everything is going to be let go, right? मतलब let go in the sense कि मतलब बस करते रहो नहीं टाइप, आपको बस अब अपना बोरिया बिस्तर बंद करके let go, है ना, वो वाला पैकअप वाला सीन। देन यहाँ पे it can be prohibited by order, this is what the draft says.
Now it says that where the central government thinks, कहीं पे भी अगर सेंट्रल गवर्नमेंट को लगता है कि यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत है और we need to expedite so do so to do in the interest of sovereignty और integrity of India, security of India, friendly relations of India with any foreign state or public order, decency or morality, it may by order regulate or prohibit the transmission or retransmission of any television channel or program. Okay, यहाँ पे पेनल्टीज की भी जो पॉइंट है वो भी कहा गया है, राइट। मैक्सिमम पेनल्टी कही गई है for unregistered entities and major categories is hundred percent, while penalty for the medium, small and micro categories is 5%, 50%, 5%, 2% respectively. Medium 50%, small 5% and micro 2%. इस तरीके की पेनल्टीज जो हैं वो यहाँ पर बोली गई हैं कि लगेंगी। What are the major concerns, main concerns क्या है? अब ये जो स्कोप की बात है ना, ब्रॉड स्कोप है ब्रॉडकास्टर्स का, जैसे टीवी का हो गया एंड जिस तरीके से ott प्लेटफॉर्म जो है वो काफ़ी ज़्यादा इवॉल्व कर रहे हैं, तो इन सारी चीज़ों से की वजह से वहाँ पे एक तरीके से हमको ना दायरे जो है वो एक लक्ष्मण रेखा जो कहती है वो खींचना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। It's a different thing, digital freedom and all, all those things are there, but still sorry, तो एक ना एक लाइन ड्रॉ होना वहाँ पे बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, राइट। अब ये जो digital rights organisation Internet Freedom Foundation है, this has basically called for a cautious examination of the bill. क्यों? Because they have said, they are saying that due to the proposed code similarity to the code application to cable TV and increased censorship of TV programs as a consequence. क्योंकि जिस तरीके से टीवी प्रोग्राम्स के ऊपर बहुत ज़्यादा सेंसरशिप जिस तरीके से लग रही है, कॉन्सिक्वेंसेस वहाँ पे जो देखने के लिए मिल रहे हैं, तो वही सेम चीज़ जो है वो ott प्लेटफॉर्म्स को लेकर के भी हो सकती है। This is the point, right? Now this may affect the publishers online free speech, freedom of journalist expression and artistic creativity, citizens' right to access differing point of view. Because जो पब्लिशर्स है they will be compelled to only produce content जो कि एक तरीके से यूनियन गवर्नमेंट के लिए ठीक है, वही उसी तरीके के कंटेंट जो है वही प्रोड्यूस करने के लिए कहेगा। लेकिन भाई यहाँ पे मैं एक क्वेश्चन ज़रूर रेज करना चाहूँगी कि freedom of these kind of things, the creativity, मतलब आर्टिस्टिक क्रिएटिविटी को लेकर के ये जो बहुत ज़्यादा इस तरीके से मतलब जो चीज़ें दिखाते नहीं है एक तरीके से वल्गर चीज़ें हो गई, बहुत ज़्यादा घटिया चीज़ें जो दिखाते हैं, तो those things can not be the creativity. I don't count them into the creativity. People might disagree with me on this thing, but this is what I feel कि येस, रेगुलेशन भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। एक बहुत ज़्यादा टाइट रेगुलेशन भी नहीं करें, लेकिन क्रिएटिविटी के नाम पर जो इस तरीके की चीज़ें एकदम प्रोड्यूस करते रहना just to get the views and वो तरीके की चीज़ें जो है ना वो बच्चों को भी as I told you in the starting itself ये सारी चीज़ें बहुत ही ज़्यादा एक्सेसिबल हैं। Right right? ये सभी चीज़ें बहुत ज़्यादा एक्सेसिबल है तो people are actually consuming this these kind of things अभी कंज्यूम होंगे तो ऑब्वियसली बात है those are the things which are going to impact the mind of the children and specifically आप देख सकते हो कि ये सारी चीज़ें जो है हमारी सोसाइटी पे डिफरेंट तरीके से हार्म करेंगी डेफिनेटली। खैर अब ये जो आईएफएफ है they further they are saying this thing जो बिल है they it has basically left several provisions to be determined later by the centre arguing that the such excessive delegation of rule making would create uncertainty for the stakeholders कि क्या पता कि भाई कल को क्या हो जाए, पता नहीं कौन सी चीज़ को लेकर के हमारे हमारे जो सीज कर लिए जाए सारे इक्विपमेंट्स या फिर हमारा जो काम धंधा जो है वो भी चीज़ें बंद कर जी कर दी जाए। So these are the kind of questions जो कि एक तरीके से दिमाग में आ रही हैं which is very obvious. Okay, chalo, so this was all related to this article. Now let's move on to the next one, and this is uh, going to be related to the payment system. Okay, so यहाँ पे कह रहा है कि आधार पेमेंट ब्रिज सिस्टम जो है it is basically trying to streamline the payments payments को स्ट्रीमलाइन करने की कोशिश कर रहा है via Aadhaar and it has led to diverted payments and इन सभी चीज़ों की वजह से जो मनरेगा वर्कर्स हैं due to flawed Aadhaar seeding, premature account mapping, and a lack of consent mechanisms, the payment system is actually being, uh, you know, uh, getting payment is something which is getting delayed or somewhere it is actually getting impacted also. So so, अब ये कह रहे हैं कि न्यू ईयर से जो वेजेस हैं मनरेग्स की, यानी Mahatma Gandhi national rural employment guarantee system, तो ये जो चीज़ है ये basically Aadhaar based payment system के थ्रू ही अब जा कर के लोगों को मिलेगी जो भी इसके अंडर काम कर रहे हैं, यानी कि मनरेग्स के अंडर जो भी काम कर रहे हैं अब उनको मिलेगा, राइट। Now अब इन सारी चीज़ों की वजह, अब ये इसकी वजह से लोगों को अब आधार डिटेल्स जो है वो वर्कर्स के होने बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, and that too on their job cards. ये सभी चीज़ें होना अब एकदम से एक तरीके से आप समझ सकते हो कि मैंडेटरी हो गया है, राइट। अब यहाँ पे क्या चीज़ हो रही है कि जो देखो पेमेंट सिस्टम का जो सीन है, this is the perhaps you will remember l'affaire Airtel, the mass diversion of LPG subsidies to Airtel wallets. यहाँ पे जो एलपीजी सब्सिडीज़ थी वो सब्सिडीज़ एयरटेल वॉलेट में मिल रही थी एंड ये पता चला 2017 में किस तरीके से चीज़ें हो रही हैं। अब इसमें से बहुत सारे ऐसे एयरटेल वॉलेट्स थे जो कि अनवांटेड थे एंड ये भी नहीं पता था कि भाई रिसिपिएंट्स जो हैं वो हैं कौन।
And जो लोग unfortunately those people who were affected, it included millions of middle class Airtel customers who protested when goof off emerged कि भाई ये किस तरीके से एयरटेल वॉलेट्स में चला जा रहा है और हमको पता ही नहीं चल रहा है एयरटेल वॉलेट्स में जा रहे हैं और एयरटेल वॉलेट्स में जा भी रहे हैं तो what we are going to make use of that, those subsidies we might have used it for something else, right? तो people they started protesting related to this thing. Subsidy money was returned and Airtel जो है उसको फाइन किया गया unique identification authority of India यानी कि U I D A I के द्वारा। एंड ये सभी चीज़ें जो हैं वो बहुत ही ज़्यादा एक तरीके से हॉरिफिक रही हैं फॉर those people जो कि इस चीज़ से अवेयर ही नहीं थे। अब ये इंस्टेंस की वजह से क्या हुआ, this was basically this instant what might be called the diverted payments, मतलब पेमेंट जाना कहीं और था, पहुँच गया कहीं और, तो डाइवर्टेड पेमेंट्स इनको कहा गया। तो bank payments being redirected to the wrong account without recipients consent, कि जिसको मिलनी थी उसको उसका कोई कंसेंट ही नहीं है, लेकिन आपने जो है उसका कहीं और ही डाइवर्ट कर दिया पेमेंट, एंड उसके नॉलेज में भी ये पॉइंट नहीं है। तो this is something which is really very dangerous, भाई ऐसे कैसे हो रहा है, राइट? तो this is the point. Now without the recipient's consent और knowledge, what has escaped attention is that diverted payments have become a widespread problem. हाल फिलहाल में डाइवर्टेड पेमेंट्स, क्योंकि डिजिटल बनेगा इंडिया में, अब क्या चीज़ें हो रही हैं, पेमेंट सारे डिजिटाइज हो गई, अकाउंट में डायरेक्टली जा रही हैं, अकाउंट में अब कौन से अकाउंट में जा रही हैं, अब ये वाला दिक्कत हो गया। मतलब इन-, अब कहीं पे भी यही चीज़ होती है ना, लॉ आ जाती है नया तो उसमें लॉ नहीं आई, that's a different thing, but the point is that उस लॉ में क्या लूप होल है, उस होल को जानो और फिर उससे वहाँ से जो है कोई फ़ायदा निकालो। तो this is what were done. Digital, digitally पैसा जा ज़रूर रहा है, लेकिन कहाँ जा रहा है कुछ आइडिया ही नहीं। नाउ अब जैसे कि ओल्ड एज पेंशनर्स हो गए, मनरेग्स हो गए, ये सभी लोग जो हैं वो बहुत ज़्यादा परेशान हो गए इन सारी चीज़ों की वजह से। अब यहाँ पे मेन कल्प्रिट बताया जा रहा है आधार पेमेंट ब्रिज सिस्टम को। ओके, शेकी फाउंडेशंस, अब शेकी फाउंडेशन कैसे? अब ये जो ए पी बी एस है, Aadhaar payment based, uh, sorry bridge system, ये एन पी सी आई का ही है, national payments corporation of India इसका है। And is that a person's Aadhaar number becomes a financial address, कि जो भी उसका आधार नंबर है वो इसका एक एड्रेस, फाइनेंशियल एड्रेस बन जाता है, डिस्पाइट हैविंग हर से कि भाई मल्टीपल अकाउंट डिटेल्स जैसे कि उसका नाम, bank account number, IFSC code, जो भी चीज़ें हैं। To receive a bank transfer she only has to provide her Aadhaar number. कोई भी आपको किसी भी तरीके का कोई बैंक अकाउंट का ट्रांसफ़र चाहिए, बस अब अपना जो है आधार नंबर दे दो। पहले आपका नाम आपको देना होता था पूरा, bank account number, IFSC code, ये सारी चीज़ें देनी होती थी, तो अब नहीं देनी है, आप सिंपली अपना आधार नंबर जो है वो दे दो, क्योंकि अब सारे आधार नंबर जो है वो बैंक अकाउंट से कनेक्टेड हो चुकी हैं इस वजह से। ना अब ये जो introduction of a bank account into APBS involves two distinct steps. Okay, पहला तो यहाँ पे ये है कि जो अकाउंट है must be seeded with the customer's Aadhaar, मतलब जो आधार नंबर है उससे कनेक्टेड होना चाहिए। पहला सिस्टम ये कहता है एपीबीएस का। दूसरा कहता है कि it must be connected to the NPCI mapper, जिसको कि मैपिंग कहा जाता है, एनपीसीआई मैपर जो है उससे कनेक्टेड होना चाहिए। ठीक है, अब यहाँ पे सपोज कि अगर कोई जो पर्सन है उसके मल्टीपल अकाउंट्स हैं सेम पर्सन के, ओके, तो एपीबीएस जो है वो जो लास्ट मैप्ड अकाउंट होगा, लास्ट जो उसका एक्टिव अकाउंट होगा जिससे कि इसको लिंक किया गया है, उस अकाउंट में जो है वो पैसे को सेंड कर देगा। ठीक है, now to understand the dangers of this bridge, ये जो ब्रिज है इसके डेंजर्स को जानने के लिए यहाँ पे कह रहा है कि जब ये जन धन योजना लेकर के आई गई थी, जब इसको लॉन्च किया गया था, इसमें क्या किया गया कि मिलियंस ऑफ पीपल, बहुत लाखों लोगों ने अपने बैंक अकाउंट्स जो हैं वो ओपन किए और आधार से फिर जाकर के उन्होंने जो है इसको लिंक भी किया। कुछ जन धन योजना अकाउंट्स ऐसे थे जो कि किसी पर्टिकुलर पर्पस की वजह से ओपन किए गए थे, but many others were superfluous and created a confusing multiplicity of the accounts. ठीक है, multiple accounts. More importantly, for our purpose, Aadhaar numbers were seeded into these accounts without proper verification. Aadhaar number को मतलब कनेक्ट कर दिया गया किसी बैंक अकाउंट से बिना किसी तरीके के प्रॉपर you know verification के, राइट। गिवन शॉर्ट श्रिफ्ट, अब यहाँ पे क्या चीज़ कर रहा है, अब ये जो ये मतलब किसी भी तरीके का कंसेंट नहीं, किसी भी तरीके का कोई भी प्रॉपर चीज़ नहीं है, without any proper kind of seeding, this continued well beyond 2014। अब later on direct benefit transfer जो है वो भी चीज़ आ गई, जिसमें कि अब ये बेनिफिट्स जैसे कि पेंशन हो गया, स्कॉलरशिप्स हो गए, सब्सिडीज़ हो गए, मनरेगा वेजेस हो गए, ये सारी चीज़ें जो है ये डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र के थ्रू इन सभी चीज़ों में जो है ये लगा दिया गया।
ठीक है। Now meeting the seeding targets was the top priority and due to verification once again took back the seat. अब यहाँ पे जो है सीडिंग टारगेट देखी जाए, मतलब आधार कार्ड लिंक होना, बैंक अकाउंट से ये सारी चीज़ें होना, अब ये इन सभी चीज़ों में भी गड़बड़ी एक तरीके से पाई गई। Thus, the groundwork required for APBS to work reliable seeding of the bank accounts with the Aadhaar, कि भाई ये पर्सन है, इसका ये आधार है, ये बैंक है, इनको जो है हमको कनेक्ट करना है। तो प्रॉपर तरीके से जो चेक करना था वो चीज़ें सही ढंग से नहीं हो सकी। तो वो जो एक ग्राउंड वर्क, बेसिक वर्क होता है वो नहीं हो पाया। And it was not done in a very better way, it was not done in a better way. The seeding mess, and ये इसकी वजह से जो ई एंड इसकी वजह से ही जो चीज़ें हैं वो गड़बड़ होनी शुरू हो गई। So it was sought to clean up by making e K Y C compulsory, कि भाई आपने तरीके से आधार तो कनेक्ट कर दिया, अब ई के वाई सी जो है वो भी करो ताकि एक तरीके से यहाँ पर जो चीज़ें हैं वो वेरीफाई हो सके, राइट। क्यों अब इसकी वजह से क्या हो गया, अब जो बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन थी अपने आधार नंबर को वेरीफाई करने की, अपनी आइडेंटिटी इंफॉर्मेशन जो है, अपनी आइडेंटिटी इंफॉर्मेशन को प्रोवाइड करने की, तो ऑथेंटिकेट करने की जो चीज़ है वो करना पड़ा। And now through e K Y C बहुत सारे ऐसे बैंक्स जो कि ultimatum method, use the ultimatum method, a deadline was set, the people's account were blocked when they miss the deadline. कि ई के वाई सी आपने नहीं किया, आपका अकाउंट जो है वो ब्लॉक कर दिया गया है, राइट। अब ये जो ई के वाई सी वाली चीज़ है, ये एक बहुत ही बड़ा खतरा, बहुत ही ज़्यादा बड़ा सरदर्द बन गया पुअर पीपल के लिए, जो गरीब लोग हैं बेचारे, राइट। Because उनको कोई आइडिया नहीं है कि भाई हम कैसे क्या चीज़ करें, we don't know, right. कुछ ऐसे लोग हैं जिनको कि बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन से कुछ प्रॉब्लम्स हैं, एंड बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कि इनकन्सिस्टेंसीज रही हैं between the Aadhaar database and the bank database, इसकी वजह से भी दिक्कत है, तो वो भी एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो रही थी। और भी जो बड़ी प्रॉब्लम हो रही थी वो और भी ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही थी जो ओल्ड एज पेंशनर्स हैं उनके लिए, राइट। ये उनके लिए और भी ज़्यादा बड़ी वाली प्रॉब्लमेटिक इश्यू थी, ठीक है। So to this day in Jharkhand many pensioners are struggling to understand why their pension was discontinued after e K Y C was made compulsory, ठीक है। क्योंकि बहुत सारे ऐसे बेचारे बूढ़े लोग हैं, they don't want to go, how they would be able to go, Right so this was the kind of problem तो अब ये वाला जो एक पॉइंट है, ये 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 कुछ दिक्कतें जो है वो हाईलाइट हो रही थी। तो मतलब यहाँ पे मोटा मोटा अगर हम देखें तो ये एक तरीके से प्रॉपरली एक जो बेस बना करके उसके ऊपर बिल्डिंग बनानी चाहिए थी तो बेस ही गड़बड़ हो गई तो उसके ऊपर की बिल्डिंग भी गड़बड़ हो गई। वैसे ही जैसे कि हम सभी लोग हमेशा कहते हैं कि भाई आपका बेस जो है वो एनसीईआरटी है, इसको हल्के में मत लो। जब तक एनसीईआरटी आपकी सही से नहीं रहेगी तो उसके ऊपर की बिल्डिंग का आप क्या करोगे, वो ढंग से नहीं बन पाएगी। इसलिए इसको एकदम मजबूत करो ताकि ऊपर की बिल्डिंग यानी कि आपकी जो फाउंडेशंस हैं, ये this is the main foundation. उसके बाद जो आपके जो मेन को सब्जेक्ट्स होते हैं प्रॉपरली सारी चीज़ें पढ़ना, तभी सही ढंग से बन पाती हैं। वही आप फंडा देख सकते हो, नहीं ढंग से हुआ तो क्या हो रहा है। Recently Indian School of Business जो है उन्होंने एनालिसिस किया टेन मिलियन पेमेंट्स का 2014-2018 में, एंड they have concluded कि 38% of the all APBS payments जो कि मनरेगा वेजेस थे, मनरेगा के वेजेस थे झारखंड में, redirect wages to a completely unrelated account, कि भाई वो उनकी अकाउंट थी ही नहीं लेकिन वहाँ पे ना जाकर के कहीं और चली गई। And 38% almost nearly 40% हो गया ना ये, तो इतने बेचारे इतने सारे लोगों का जो पैसा है वो गड़बड़ झाला हो गया भाई, right. So these are the kind of issues. बहुत सारे आप में से ऐसे होंगे जो ये एयरटेल वॉलेट वाला सिचुएशन उनको पता भी नहीं होगा कि ऐसा कुछ हुआ भी था। Now here comes the lack of accountability. पहला पॉइंट तो यहाँ पर आता है, diverted payments are not the only problem, कि ये जो डाइवर्टेड पेमेंट्स है सिर्फ यही एक हमारा प्रॉब्लम नहीं है, okay, which is associated with the APBS. यहाँ पे दूसरी चीज़ें भी हैं जिसको डिस्कस करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। एक तो है रिजेक्टेड पेमेंट्स, जो कि डायरेक्ट बेनिफिट रेसिपिएंट्स जो हैं उनके लिए एक बहुत बड़ा नाइटमेयर हो जाता है, क्योंकि ये बेचारे इनके पास ये भागते रह जाएँगे इधर उधर इधर उधर, बेचारे काम कर रहे हैं लेकिन पैसे नहीं मिल रहे हैं, तो ये कहाँ कहाँ और कितना भागेंगे। So these are the powerless direct benefit transfer recipients, so they are the one जिनको कि पैसे पेमेंट में, मतलब उनकी जो पेमेंट है वो रिजेक्ट ही हो जा रही है, आ ही नहीं रही है। दूसरा क्या दिक्कत है, these problems are magnified by a pervasive lack of accountability. मतलब अकाउंटेबिलिटी है ही नहीं, सेट करो ना भाई अकाउंटेबिलिटी। अब ये A P B, A, A B P, A B P S जो है, it is a very opaque payment system and बहुत कम ऐसे लोग हैं जिनको कि क्लियर अंडरस्टैंडिंग है इस चीज़ को लेकर के। तो इसको ट्रांसपेरेंट बनाओ ना, हर कोई जो है इस चीज़ को समझ सके, इसको इस तरीके से बनाओ। Why you are not making, why you are not doing something like that.
When people have problems of diverted or rejected payments, they have no recourse. उनको पता ही नहीं है कि हमारा पेमेंट जो है रिजेक्ट हो जाए या फिर हमारा पेमेंट जो है वो कहीं और ही चला जाए, डाइवर्ट हो जाए, तो उस पर्टिकुलर केस में हमको क्या करना है, they don't have much of the information, right. Third point यहाँ पे ये आ जाता है, none of these seems to perturb the agencies that are promoting the APBS and, uh, related financial technologies. अब यहाँ पे जो है कुछ खास यहाँ पे पॉइंट आउट नहीं निकल करके आया, मतलब जो एजेंसीज हैं जो प्रमोट कर रही हैं APBS को प्रमोट कर रही हैं, जो दूसरे फाइनेंशियल टेक्नोलॉजीज हैं उनको प्रमोट कर रही हैं, कर रही हैं, सारी चीज़ें वेग जा रही हैं। भाई लोगों को तो उस तरीके की कोई खास बेनिफिट नहीं मिल रहा है ना। आप मेहनत कर रहे हो, आपके अकाउंट में पैसे नहीं आ रहे हैं, तो फिर क्या फ़ायदा हुआ उस काम का। Definitely people will be fed up and they will quit, right. So that's the kind of problem. चलो now let's move on to the next topic, and हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है it is related to the donkey route. Let's talk about this thing. Last year, पिछले साल क्या हुआ कि सर्बिया को अपने जो वीज़ा रूल्स थे उनको चेंज करने पड़े थे प्रेशर की वजह से, एंड कहाँ से, under pressure of the European Union. क्यों? क्योंकि जो बाल्कन नेशन है, this was being used by many including Indians as an illegal transit point to Europe. मतलब ये कुछ ऐसे कंट्रीज हैं जिसके थ्रू इंडियंस वहाँ पे पहले चले जाते थे, फिर वहाँ से वो लोग यूरोप में एंटर कर जाते थे। तो इसकी वजह से उनको प्रेशराइज किया गया कि भाई आप जो है अपने वीज़ा रूल्स को चेंज करो, राइट। अब जैसे, अ, बेलग्रेड जो है वो वीज़ा फ्री अ, इंडियंस को जो है वो एंटर करने देते हैं, ठीक है। कुछ ऐसे दूसरे नेशंस भी हैं जैसे कि कंट्रीज़ हैं जैसे टर्की है, ट्यूनीशिया है, क्यूबिया है, बु-, बुरुंडी है, ये सभी। And these were the places which were actually being exploited, and इसके थ्रू वो कहाँ पे एंटर कर जाते थे Indians, Austria, Hungary, Romania and even to that of the Italy and France also. तो ये डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज में एंटर कर जाते थे, ठीक है। अब, अब ये सारी तरीके से क्यों इस तरीके से हो रहा है, because those people who are travelling to EU countries from Serbia don't require a visa, क्योंकि सर्बिया में जो लोग हैं उनको ईयू के जो भी कंट्रीज हैं यूरोपियन यूनियन वाले, यहाँ से यूरोपियन यूनियन में जाने के लिए उनको किसी भी तरीके की वीज़ा की ज़रूरत ही नहीं पड़ती थी। तो this was the best way out, Serbia जाओ, सर्बिया से यूरोपियन यूनियन में किसी कंट्री में घुस जाओ भाई।
ठीक है, तो अब इसकी वजह से वीज़ा फ्री अराइवल्स वाला जो चीज़ सिस्टम था सर्बिया ने, उसने हटा लिया इस पॉइंट को, right. Now creating a travel history. The transit phenomenon came to light after European authorities recorded more than 1.3 lakh illegal immigrants in the first 10 months of the 2022. कि भाई फर्स्ट 10 मंथ्स में ही 1.3 लाख, लगभग 1.5 लाख इलीगल इमिग्रेंट्स जो थे वो एंटर कर गए थे। यूरोपियन अथॉरिटीज़ का ये पॉइंट कहना था। और इसमें से बहुत सारे ऐसे लोग थे जो कि सर्बिया के थ्रू घुसे थे यूरोपियन यूनियन में। वहीं पे ही इंडियंस की अगर, अ, ट्रैवल हिस्ट्री को कंसीडर करा जाए ऑन their passports, बहुत सारे ऐसे माइग्रेंट्स थे, मोस्टली मेन, जो कि 25 से 40 साल की उम्र के थे and specifically from Punjab. These were asked by their agents to enter Serbia after visiting destination, जैसे कि नेपाल गए, नेपाल दुबई गए, आर्मेनिया गए एंड इसके थ्रू वो सर्बिया जाके फिर वहाँ से एंटर कर जाते थे। So that they came across as genuine tourists to the immigration authorities. यानी कि हम जो है भाई पहले इंडिया से नेपाल गए, नेपाल से दुबई गए, दुबई से आर्मेनिया गए, वहाँ से सर्बिया गए, सर्बिया से अब यहाँ पर आए हैं। तो इतना सारा आप ये चीज़ देख करके आपको लगेगा कि अरे हाँ भाई ये तो ट्रैवलर ही लग रहा है, है ना। You must be feeling this thing. So this is the point जिसकी वजह से उनको जो है उनके ऊपर डाउट नहीं किया जाता था। लेकिन ऑब्वियसली बात है, एक पूरा पैटर्न जब देखा जाता है तो उसके बाद तो पकड़े गए। रिसेंटली एक फ़्लाइट जिसमें कि 303 इंडियन नेशनल्स थे उनको फ्रांस में जो है रोका गया एंड अहेड उनको निकर, निकारागुआ जो था वहाँ पे जाने से पहले वहीं पे रोक दिया गया और वहीं, वहाँ पर भी सेम सिमिलर पैटर्न देखने को मिला था। हाल फिलहाल में आप लोगों ने देखा होगा कि एयरपोर्ट की उनकी फ़ोटोज़ जो है वो काफ़ी ज़्यादा वायरल हुई थी, that these are the people जो कि डोंकी रूट से यानी डंकी रूट से के थ्रू जो है they were trying to go this and that place, right. Now the harsh journey. बहुत सारे ऐसे केसेस हैं जहाँ पे कि on arrival in the transit country जो माइग्रेंट्स हैं उनको कनेक्ट किया जाता है एजेंट्स को, जिनको कि डोंकर्स कहा जाता है, और the people smugglers. अब ये लोग हैं जो कि बेसिकली फाइनल, इनका जो फाइनल डेस्टिनेशन होता है वहाँ पर एंटर करने में हेल्प करते हैं, that to illegally, ठीक है। और ये काम करना बहुत ही ज़्यादा रिस्की रहता है, तो ऑब्वियस सी बात है कि जो डोंकर्स होते हैं ये बहुत हाई पेमेंट जो है इस चीज़ के लिए, एग्जॉर्बिटेंट पेमेंट जो है वो यहाँ पर डिमांड करते हैं।
Now to evade border authorities, बहुत सारे ऐसे माइग्रेंट्स हैं, these are transported in the harshest conditions, बिना किसी के फू-, किसी फूड या वाटर के ये सभी जो है किसी तरीके से सांस लेते हुए कंटेनर्स में भर के किसी डिलीवरी व्हीकल्स में डाल करके इनको जैसे तैसे जो है इनकी डेस्टिनेशन जो कंट्री होती है वहाँ पे पहुँचाया जा सक-, पहुँचाया जाता है। जैसे कि यहाँ पर इन्होंने एक एग्जाम्पल दिया हुआ है कि 2021 में एक केस सामने आया था कि पंजाब से एक बंदा, यंग मैन, जो कि इटली जाना चाहता था, तो उनको सजेस्ट किया गया कि आप स-, दुबई जाओ, दुबई से सर्बिया, फिर रोमानिया, फिर हंगरी, एंड यहाँ के थ्रू जो है आप इटली पहुँच जाओगे। फाइनली 6 मंथ्स में ही आपकी सारी जर्नी जो है वो कंप्लीट हो जाएगी, राइट। अब इनको ट्रांसपोर्ट किया गया था Hungarian border, uh, to Hungarian border from Romania in a delivery truck. Delivery truck में बैठा करके इनको रोमानिया से हंगरी जो है वहाँ पे पहुँचाया गया, और ये भी एक छोटे से बॉक्स में उनको बंद करके। However, when he returned to in-, India ultimately, as he could never reach Italy and was forced to continue working as a farm in the Hungary. Right? अब इनको जो है, अब ये इटली पहुँच नहीं पा रहे थे, तो ऑब्वियस सी बात है ultimately he couldn't return to, however he return to India ultimately, later on he return to India, but before that he was forced to work in the farm वो there in the Hungary. मतलब इतना कष्ट लेकर के दूसरे कंट्री में जाने की तो बात ही नहीं मुझे समझ में आ रही है। Seriously this much of craze कि आप इतना ज़्यादा रिस्क लेकर के आप दूसरे देश में जाने के लिए रेडी हो। You never know कि भाई आपकी बॉडी भी वापस आ पाएगी कि नहीं, समथिंग हैपन्स टू you. 2009 का report by the United Nations on office, United Nations office on drugs and crimes में किसके ऊपर रिपोर्ट थी? Smuggling of migrants from India to Europe. यहाँ पर हाईलाइट किया गया था कि बहुत सारे ऐसे केसेस हैं माइग्रेंट्स के जो कि अनसेफ वेसल्स में ट्रैवल कर रहे थे and drowning in the unsafe vessels, suffocating to death in the trucks and ships और being victimised by the smuggling gangs also. उनके थ्रू भी जो है इनको बहुत ज़्यादा विक्टिमाइज किया जा रहा था। तो these were the kind of things which were also happening. Right, तो इस तरीके से होना, जैसे कि 1996 का केस यहाँ पे बता रहा है जहाँ पर कि 283 माइग्रेंट्स थे जो कि जिसमें कि मोस्टली पंजाब के थे। दे व-, दे डाइड जब जो बोट थी एक, उस बोट में जितने लोग बैठने चाहिए थे उससे ज़्यादा लोग बैठ गए थे। And specifically, uh, this capsize in the Mediterranean near Malta on their way to Italy. Italy जा रहे थे, उसी बीच में जो है वो डूब गई।
And specifically as of now all of you अभी तक सभी को समझ में आ गया हो कि कितना ज़्यादा फेवरेट डेस्टिनेशन हो रखा है यूरोप, ठीक है। तो out of the records of the immigration related offences जिसको कि एग्जामिन किया गया था 2005, 6, 7 में, तो almost 47% were those people who were destined to go over there in the Europe, जिसमें से 27% थे who were related to the UK itself, right. जो ज़्यादातर केसेस हैं इरेगुलर माइग्रेशन के to UK were via France after landing there, uh, with a direct visa or reaching France through, uh, the irregular donkey route. And when going to the US, so for those who were headed to the US, the first step in the popular donkey route was from India to reach in the Latin American country, जैसे कि इक्वाडोर, बोलीविया, गुयाना, अ, गुयाना, इन सभी कन-, जगहों पे जो है जाओ, जहाँ पर कि इंडियन सिटीजन्स के लिए बेसिकली क्या है, इंडियन सिटीजन्स के लिए वहाँ पर वीज़ा ऑन अराइवल है, ठीक है। Then कुछ ऐसी कंट्रीज़ हैं जैसे कि ब्राज़ील है, वेनेजुएला है, they give tourist visa to Indians and ये टूरिस्ट वीज़ा जो है वो बहुत ही आसानी से मिल जाता है, ठीक है। तो इसके through they use to go to, uh, to America, US, ठीक है। बट अब क्या हो रहा है, they first go to Europe and from there directly to the Mexico, वहाँ से मेक्सिको ये लोग डायरेक्टली जो है ये पहुँच जाते हैं, ठीक है। फिर वहाँ से आप सभी को पता ही है कि बॉर्डर क्रॉस करके एंटर कर जाना है। अब इसके डेफिनेट नंबर्स जो हैं वो बेसिकली हमको हमारे पास वैसे नहीं है। Sizeable numbers are believed to be stranded in Spain itself. बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कि स्पेन में ही फंसे हुए हैं एंड यहाँ पे स्पेन में भी वो लोग इलीगली ही एंटर करे हैं। Indian detainees have also been reported जो कि Ukraine, Turkey, Slovakia, Malaysia, Romania, Poland, इन सभी जगहों पर डिटेन करे हुए हैं। Presumably headed to Western European countries. Many of these countries have approached the Indian government from time to time to confirm migrants' antecedents for the deportation also. पूरा का पूरा ये सारा चीज़ देखने के बाद, पढ़ने के बाद, जानने के बाद क्या लगता है आप लोगों को, क्या ये तरीका सही है? अपने लाइफ को इतना ज़्यादा रिस्क में डाल करके दूसरी कंट्री में जाना, वहाँ पे एकदम स्क्रैच से सारी चीज़ें शुरू करना, हमेशा डर लगे रहना कि भाई पुलिस आकर के आपको जेल में ना डाल दे, ठीक है, डिपोर्ट ना कर दे, कल को कुछ हो गया, मतलब इतना रिस्क लेकर के आप वहाँ पे जिस कंट्री में जा रहे हो उस कंट्री में पहुँच भी नहीं पाओ, आपकी जो बॉडी है आपकी फैमिली को भी ना मिल सके, आपका वजूद ही ख़त्म हो जाए कहाँ पे कुछ पता ही नहीं चलेगा। मतलब इतनी ज़्यादा रिस्क लेकर के क्या लगता है जाना सही है?
चलिए, so with this thing I am ending my session over here. I hope you people enjoyed it. See you in the next session. Bye bye, take care and have a great time. जय हिंद।